Friends, welcome to online study kingdom. I hope you are doing really really well. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जो कवर करेंगे वह yukti publication का दूसरा चैप्टर है। पहला चैप्टर हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो UP LEKHPAL के लिए जो ग्राम समाज एवं विकास से संबंधित जो हमारा सिलेबस का पार्ट है, इसमें हम लोग आज की इस वीडियो में महत्वपूर्ण टॉपिक आपका है वो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा गांव के विकास के लिए चलाई जा रही योजनाएं। तो एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाना निश्चित है। यहाँ से आपको दो से तीन क्वेश्चंस देखने को ज़रूर मिल सकते हैं, क्योंकि आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखे थे। ग्राम विकास से संबंधित जो योजनाएं महत्वपूर्ण रहीं, जैसे कि मनरेगा वगैरह, आपकी एग्ज़ाम में ज़रूर पूछी जाती हैं और 2015 के पेपर में आपने देखा होगा पूछी भी गई हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो केंद्र सरकार की योजनाएं। उत्तर प्रदेश को एक विकसित राज्य बनाने के लिए ग्राम विकास विभाग द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों के सुनियोजित आर्थिक विकास, अवस्थापना, संसाधनों के सतत निर्माण, रोजगार के सतत अवसर सृजित करने को प्रमुखता दी गई है। ग्राम विकास द्वारा केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित विभिन्न योजनाएं अथवा कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। योजनाओं का प्रत्येक स्तर पर प्रत्यक्ष लाभ जनसामान्य को मिल सके, इसके लिए ग्रामीण विकास योजनाओं में पंचायती राज संस्थाओं को भी भागीदारी प्राप्त की जा रही है। तो यानी कि ग्राम विकास से संबंधित जो महत्वपूर्ण योजनाएं हैं हम लोग यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, चलिए आइए अगला पॉइंट दिया है कि ग्राम विकास योजनाओं के प्रभावी नियोजन, उनका कार्यान्वयन, अनुश्रवण एवं अनुसरण तथा समन्वय के दृष्टिगत वर्ष 1985 में आयुक्त ग्राम विकास का पद सृजित किया गया। कब? वर्ष 1985 ईस्वी में आयुक्त ग्राम विकास का पद सृजित किया गया। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आप इंपॉर्टेंट क्लिक करिएगा कि आयुक्त ग्राम विकास पद का सृजन कब किया गया था? वर्ष 1985 ईस्वी में। आयुक्त के माध्यम से राज्य स्तर से लेकर मंडल, जनपद, विकास खंड एवं ग्राम सभा इकाई तक विकास हेतु सघन प्रयास किए जा रहे हैं। इसके लिए राज्य सरकार, केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिनका विवरण हम आगे देखते हैं। पहली योजना आपकी काफ़ी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, वो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी, ठीक है, दैट इज मनरेगा।
उत्तर प्रदेश में मनरेगा का कार्यान्वयन कितने चरणों में संपन्न हुआ है? तो तीन चरणों में संपन्न हुआ। थोड़ा देखते हैं कि योजना का जो प्रारंभ है वह प्रथम चरण दो फरवरी 2006 से 22 जनपदों में, और दूसरा जो चरण रहा वह 15 मई 2007 से 17 अतिरिक्त जनपदों में, और तीसरे चरण में ये यानी एक अप्रैल 2008 से सभी जनपदों में, यानी उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में आप कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में पूर्णतः जो लागू हो गया पूरे उत्तर प्रदेश के लिए वह एक अप्रैल 2008 से, ठीक है। अब पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था कि मनरेगा उत्तर प्रदेश में कब लागू हुआ, तो आपका आंसर क्या था वहाँ पर 2006, ठीक है। मनरेगा का उद्देश्य क्या है? तो एक वित्त वर्ष में कम से कम सौ दिनों की गारंटी युक्त मजदूरी रोजगार उपलब्ध कराना है। अब ये जो मनरेगा के जो कार्य जो काम जो दिया जाता है एक्चुअली क्या है कि जो गांव के प्रधान होते हैं, ठीक है, ग्राम प्रधान, तो ग्राम प्रधान के जो है फंड में ये पैसा आता है और उन्हीं के माध्यम से लोगों को क्या है वितरण किया, यानी लोगों को काम दिया जाता है और जो काम करते हैं तो काम के बदले क्या है उनको उनकी मजदूरी दी जाती है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि सौ दिन की जो है वो सौ दिन का, आप जैसे कि कोई भी चाहे तो वहाँ जा कर के सौ दिन का, ठीक है, सौ दिन का रोज़गार मांग सकता है, ठीक है। कोई भी गांव का कोई भी व्यक्ति ग्राम प्रधान से बोले कि मुझे सौ दिन का रोज़गार चाहिए, तो मनरेगा के माध्यम से उनको जो है सौ दिन का रोज़गार देना जो है कंपलसरी है। अभी वो मना नहीं कर सकते। हाँ, डिपेंड करता है वो काम कौन सा करवाते हैं। अब काम वो चाहे स्किल्ड या अनस्किल्ड कोई भी काम करवा सकते हैं, या आप चाहें तो नाली भी साफ़ करवाएंगे आप, ठीक है। तो कोई भी काम हो सकता है मनरेगा में, ये इतना रहता है, लेकिन सौ दिन की गारंटी वो उसमें रहती है कि सौ दिन का काम आपको दिया जा सकता है, ठीक है। तो आप ये जान लीजिए कि जा कर के वहाँ अपने प्रधान से जो है काम मांग सकते हैं। हाँ, हम लेखपाल तैयारी कर रहे हैं कि हाँ प्रधान से जाके काम मांगे। चलिए आगे चलते हैं फिर दोस्तों। अगला पॉइंट है इस योजना से संबंधित यानी मनरेगा से संबंधित कि मनरेगा के अंतर्गत केंद्र और राज्य सरकारों का अंश कितना होता है। तो इसमें जो केंद्र सरकार पैसा अलॉट करती है वो पचहत्तर प्रतिशत होता है, ठीक है, जबकि जो केंद्र राज्य सरकार खर्च करती है वह पच्चीस प्रतिशत, यानी सौ रुपये में हिस्सा केंद्र सरकार का खर्चा कितना होता है और राज्य सरकार का, यानी पचहत्तर इस टू पच्चीस के रेशियो में, ठीक है। इस योजना के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा अकुशल यानी अनस्किल्ड मजदूरी पर शत प्रतिशत अंश, सामग्री अंश पर भारत सरकार का पचहत्तर प्रतिशत अंश एवं राज्य सरकार का पच्चीस प्रतिशत अंश। मतलब समझे, मतलब ये है कि जो अनस्किल्ड जो वर्क है उसकी मजदूरी जो है केंद्र सरकार की शत प्रतिशत उस पर एक्सपेंस होता है खर्चे, जबकि जो सामग्री होती है जैसे कि कहीं आ, कोई काम चल रहा है, जैसे कि सड़क बन रही है, ठीक है, खड़ंजा बैठ रहा है गांव में, ठीक है, तो जो खड़ंजा बैठता है, ईंट वगैरह जो आता है, अब ये सामग्री हो गई। अब इसमें ईंटों में क्या है कि पचहत्तर प्रतिशत जितना पैसा लगेगा, पचहत्तर प्रतिशत जो हिस्सा होगा सेंट्रल गवर्नमेंट का और पच्चीस प्रतिशत जो है वो राज्य सरकार का, ये है। बाकी अगर अनस्किल्ड जो मजदूरी है तो मजदूरी का शत प्रतिशत जो हिस्सा होता है वह राज केंद्र यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब, ठीक है। गांव के विकास से संबंधित जो दोस्तों अगली योजना है वो है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग ये भी देखते चलिएगा, ठीक है, क्योंकि पिछली बार जो है वो नरेगा का फुल फॉर्म यानी मनरेगा का फुल फॉर्म पूछ लिया गया था। अभी जो एन आर एल एम, ठीक है, इस तरह जो लिखा है इसका आप फुल फॉर्म भी जो है ध्यान में रख के चलिएगा, ठीक है, पूछा भी जा सकता है एग्जाम में, क्योंकि पिछली बार मनरेगा का फुल फॉर्म पूछ लिया गया था। तो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता निवारण के लिए एक राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की शुरुआत केंद्र सरकार ने कब की थी? तो डेट भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। डेट अगर नहीं याद कर पा रहे हैं तो कम से कम ईयर आप ज़रूर याद रखिएगा दोस्तों। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, ठीक है, कब? 2011 में स्टार्ट की गई थी। किसकी सरकार की योजना है? तो केंद्र सरकार की पूर्णता, ठीक है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की शुरुआत केंद्र सरकार ने कहाँ से की थी? तो इसकी जो शुरुआत हुई थी दोस्तों वह राजस्थान की बांसवाड़ा जिले से। कहाँ से? राजस्थान की बांसवाड़ा जिले से। जैसे कि आप जानते हैं कि राजस्थान से जो है, राजस्थान का जो नागौर डिस्ट्रिक्ट है, सबसे पहले जो ग्राम पंचायत प्रणाली जो लागू हुई थी, ठीक है, जवाहर ओ पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दो अक्टूबर से वहीं पर जो है नागौर डिस्ट्रिक्ट से जो है पंचायत राज प्रणाली की शुरुआत की थी, ठीक है। तो आप पॉलिटी में भी पढ़ते होंगे। चलिए, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य भी समझ लीजिए कि 2024-25 तक सभी ग्रामीण परिवारों को संगठित करना है और उन्हें तब तक संपोषित करना है जब तक कि वे दयनीय गरीबी स्तर से ऊपर नहीं उठ जाते हैं, ठीक है। तो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत जो हुई थी वह तीन जून 2011 ईस्वी को, और यह पूर्णतः केंद्र सरकार की योजना है। इस योजना की शुरुआत राजस्थान के बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से की गई थी और इसका जो उद्देश्य है वह कब तक है? तो ईयर भी इम्पॉर्टेंट है, 2024-25 तक। पूर्णतः जो है सबको दयनीय गरीबी के स्तर से ऊपर नहीं उठ जाते तब तक जो है नहीं 2024 तक 25 तक जो है वो टारगेट है, ठीक है। तो टारगेट भी याद रखना आप।
चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों, अगली जो योजना है वो है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। क्या है? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना क्रियान्वयन जो है पूर्णतः केंद्र सरकार द्वारा वो पोषित योजना है और ये इसकी जो शुरुआत है यानी उत्तर प्रदेश में, प्रदेश में पूर्णतः जो कब से लागू हुई है तो 25 दिसंबर 2012 ईस्वी से, ठीक है। तो योजनाएं कब लागू हुई, योजनाओं का फुल फॉर्म याद रखना है और साथ ही वो जो है डेट यानी ईयर जो है उसको ज़रूर याद रख लेना, ठीक है, ईयर इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती हैं योजनाएं। चलिए अगला पॉइंट है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत वर्ष 2001 की जनगणना के आधार पर कितनी जनसंख्या तक के गांवों को पक्की सड़क से जोड़ना था? तो मैदानी क्षेत्रों में 500 अथवा इससे अधिक जनसंख्या व नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में 250 तक की आबादी वाले गांवों को जो है वो पक्की सड़क से जोड़ना था। इंपॉर्टेंट तथ्य क्या है कि 2001 की जनगणना के आधार पर चिन्हित 500 से या उससे अधिक की आबादी वाले गांवों तथा नक्सल प्रभावित 250 या उससे अधिक बसावटी योजना अंतर्गत आजादी किए जाने का लक्ष्य जो है पूर्ण कर लिया गया है, ठीक है। यानी जो लक्ष्य रहा सरकार का, भारत सरकार यानी प्रधानमंत्री ग्राम ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत जो लक्ष्य रहा यह पूरा किया जा चुका है कि मैदानी क्षेत्रों में 500 मीटर और नक्सली प्रभावित 250 से जो अधिक जो है मीटर की है इनको जो है जोड़ लेना है पक्की सड़कों से, ठीक है। तो ये काम जो है वो पूरा हो चुका है, यानी सरकार का जो लक्ष्य है वह पूरा हो गया है। अगला पॉइंट है कि वित्तीय वर्ष 2015-16 में भारत सरकार द्वारा फंडिंग पैटर्न में क्या बदलाव किया। तो इस योजना की जो शुरुआत हुई है वह वर्ष 2015-16 में। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना किसके द्वारा वित्त पोषित होती है? तो यहाँ इसमें 100% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा होता है, ठीक है। किसके द्वारा? तो फाइनेंशियल जो असिस्टेंट होता है 100% कितना? सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो याद रखना है कि प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत कब हुई है? 2015-16 में, और इसमें हिस्सा शत प्रतिशत जो है वो केंद्र सरकार का होता है। अगली जो योजना है दोस्तों वह है स्वजल धारा कार्यक्रम, ठीक है। तो इस कार्यक्रम की शुरुआत जो है वह दिसंबर 2002 में हुई थी। ग्राम पंचायतों के माध्यम से लागू किए जाने वाले इस कार्यक्रम के तहत गांववासियों को कुएं, बावड़ी बनाने व हैंडपंप लगाने की सुविधा प्रदान की गई है। इस योजना की लागत का कितने प्रतिशत गांव वालों को वहन करना होता है? तो 10%, ठीक है। यानी आप देखेंगे तो ये जो ग्राम पंचायत यानी कि इसका जो फंडिंग होती है, आप समझ सकते हैं कि जो फंडिंग ग्राम प्रधानों की फंड के नाम से जो जाता है गांव के विकास के लिए, इसीलिए कहते हैं कि एक बार ग्राम प्रधान कोई बन गया तो स्कॉर्पियो ला के खड़ी कर लिया, कुछ ऐसे ही कहते हैं लोग। चलो, तो इसमें क्या है, कि अब यहाँ पर क्या है कि कुआं, ठीक है, अब कुआं जैसे बनवाना है, गांव प्रधान ने कहीं पे अगर कुआं बनवा दिया गांव में, ठीक है, तो उसमें क्या है, जितना खर्चा होता है ना उसमें जो है नब्बे प्रतिशत तो फंडिंग दे देगी, और जिसके द्वार पर या जो बनवा रहा है ग्रामवासी, ठीक है, जो बनवाएगा, ठीक है, वो जो है मान लीजिए अब कुआं जो है अपने कोई घर के सामने, अब आजकल तो कुआं कोई खोदवाता नहीं, ठीक है, अब मान लो हैंडपम्प की अगर बात की जाए तो हैंडपम्प अगर मान कोई लगवा रहा अपने द्वार पर गांव में, ठीक है, तो मान लो वहाँ दस हज़ार खर्चा आ रहा है, तो दस हज़ार में नौ हज़ार, ठीक है, यानी नब्बे प्रतिशत जो है वो फंड आएगा। किस कार्यक्रम के तहत? स्वजल धारा कार्यक्रम के तहत। इसमें जो है फंड अलाट कर देंगे ग्राम प्रधान, ठीक है, और दस प्रतिशत यानी एक हज़ार रुपये आप जो है जिनके द्वार पर लग रहा हो अपना खर्च करें, नौ हज़ार सरकार देगी, तो जो है इनके यहाँ हैंडपम्प लग जाएगा, समझ रहे हैं। तो इस योजना का मतलब यही है। स्वजल धारा कब स्टार्ट हुई है? दो हज़ार दो में। अगली जो योजना है दोस्तों वो है जवाहर ग्राम समृद्धि योजना। जवाहर ग्राम समृद्धि योजना पूर्व में चल रही जवाहर रोजगार योजना का पुनर्गठित सुव्यवस्थित व्यापक रूप है। तो जवाहर ग्राम समृद्धि योजना की जो शुरुआत हुई है वह एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को। कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को। सितंबर दो हज़ार एक से इसे संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना में मिला दिया गया है, ठीक है, यानी इसको मर्ज कर दिया गया है किस योजना में? संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना में, सितंबर दो हज़ार एक से, ठीक है। किस योजना को? जवाहर ग्राम समृद्धि योजना को। जवाहर ग्राम समृद्धि योजना का जो प्राथमिक उद्देश्य है, इस योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या रहा, यानी अब तो सितंबर दो हज़ार एक में ये जो है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना में जो है वो मिक्स यानी मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। तो इसका उद्देश्य क्या था कि ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगार एवं अल्प बेरोजगार व्यक्तियों के लिए लाभकारी रोजगार अवसरों का सृजन करना। चलिए अगली योजना दोस्तों क्या है। अब देखिए जितनी योजनाएं हैं ना, कम से कम ये योजनाओं की कब शुरुआत हुई है, साथ ही इसका क्या उद्देश्य रहा, और अगर उसमें कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कितना वित्त पोषित है, राज्य सरकार द्वारा, तो इंपॉर्टेंट तथ्य इनको जरूर याद रखना, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में दो हज़ार पंद्रह में पूछे गए थे और ऐसे ही पेपर रहने वाला है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, अगली जो योजना है कौन सी है? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो इसकी जो शुरुआत हुई है वह इक्कीस मार्च दो हज़ार पंद्रह में। डेट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कम से कम आप ईयर ज़रूर याद रखना, दो हज़ार पंद्रह में। इस योजना के अंतर्गत कितने युवाओं को कौशल विकास हेतु प्रशिक्षण जो है वो कराना है? तो इसका जो टारगेट है याद रखना, ठीक है, कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जिसकी शुरुआत 2015 में हुई थी और इसका जो टारगेट है वह 1.4 मिलियन युवाओं को, ठीक है, कितना 1.4 मिलियन युवाओं को जो है वो उनके जो है स्किल है, ठीक है, स्किल का जो है वो परीक्षा प्रशिक्षण देना है, ठीक है, स्किल ट्रेनिंग। चलिए तो याद रखना दोस्तों, ठीक है, स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग की बात यहाँ पर की जा रही है। टारगेट कितना है? 1.4 मिलियन युवाओं को, इतना ज़रूर याद रखना। शुरुआत कब हुई है? 2015 में। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना पर कितने रुपए खर्च होंगे? तो 1120 करोड़। एक्चुअली क्या है कि जो आपका प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है, जो दूसरा चरण रहा उसका 2000 पहला और दूसरा जो चरण रहा उसका 2016 से 20 रहा, ठीक है, 16 से 20। अब प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ठीक है, ये जो योजना है इसका जो तीसरा चरण है, ठीक है, ये 2021 से स्टार्ट हो गया। आप इसको करंट में पढ़ेंगे, ठीक है, अगर करंट से रिलेटेड पूछा जाता है तो याद रखना है। इसका जो टारगेट है P M K V Y three का, ठीक है, 3.0 करके, ठीक है, तो इसका जो टारगेट है वो है देश के 8 लाख युवाओं को जो है वो रोजगार देना है। इसका जो अमाउंट खर्च किया जाएगा वह 9.48 करोड़ रुपए होगा। ये करंट का पार्ट है, ठीक है। चलिए अगली जो योजना है दोस्तों वो है प्रधानमंत्री जनधन योजना। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना का जो शुभारंभ हुआ है वह वर्ष 2014 में। डेट उतना इम्पोर्टेंट नहीं, लेकिन ये ज़रूर याद रखना कि प्रधानमंत्री जनधन योजना कौन सी योजना है? जनधन खाते जो खुलवाए गए थे वह 2014 में, ठीक है। अब जैसे कुछ लोग इस पर थोड़ा अपना कि प्रधानमंत्री जनधन खाता खुल रहा है, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आएंगे, ठीक है, जो अपना लोग इधर पॉलिटिकल वगैरह अपन गेम खेलते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। चलिए, तो ये 2014 में खोला गया था खाता, ठीक है। याद रखना कि जनधन, याद रखना वो प्रधानमंत्री वाले भाषण से, ठीक है, कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए भी मिल जाएंगे। तो ये थोड़ा उस हिसाब से याद रख लेना कि कब ये बात की थी। तो 2014 में इलेक्शन हुआ था, हम याद करने का तरीका बता रहे हैं, ठीक है। उस समय जनधन अकाउंट जो है लगातार खोले जा रहे। तो जनधन योजना कब की है दोस्तों? वर्ष 2014 की। इस तरह थोड़ा दिमाग में रखना। चलिए अगला पॉइंट है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना का जो उद्देश्य है वह क्या था? तो बैंकिंग सेवाओं की पहुंच से दूर 7.5 करोड़ परिवारों को बैंक खातों की सुविधा उपलब्ध कराना, ठीक है। तो जिनके पास खाते नहीं थे, बहुत सारे लोगों ने जो है वो जनधन अकाउंट खुलवा लिया था।
पॉइंट क्या है मेन कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत बैंक खाता खोलने वालों को स्वदेशी रुपे डेबिट कार्ड के साथ एक लाख रुपए दुर्घटना सुरक्षा बीमा उपलब्ध जो है कराई जा रही है। तो यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट तथ्य है, इसको ज़रूर याद रखना कि प्रधानमंत्री जनधन जो योजना है, इस योजना की शुरुआत कब हुई है, तो याद रखना वर्ष 2014 में। इसमें जो खाता खोले जाते हैं उसमें जो है उनको डेबिट यानी स्वदेशी जो है वो डेबिट कार्ड जो है रुपे डेबिट कार्ड, ठीक है, रुपे डेबिट कार्ड जो है उनको इशू किए जाते हैं। साथ ही जो है उनको एक लाख की दुर्घटना बीमा सुरक्षा, ठीक है, कौन सी दुर्घटना बीमा, दुर्घटना बीमा सुरक्षा याद रखना, एक लाख अमाउंट है, उपलब्ध कराई जा रही है। और खाता खुलवाने के खाता खुलने के छः माह के बाद पच्चीस सौ रुपये तक की ओवरड्राफ्ट, यानी अगर आपके खाते में कुछ भी नहीं है तो पच्चीस सौ रुपये आप वहाँ से निकाल सकते हैं। ओवरड्राफ्ट की सुविधा पर आधार संबद्ध खाते में उपलब्ध होगी, जिसे छः माह के भीतर पाँच हज़ार तक बढ़ाया जा सकेगा। तो याद रखना अमाउंट क्या है, दुर्घटना बीमा का एक लाख रुपए है। स्वदेशी डेबिट कार्ड रुपए की बात की जा रही है। साथ ही ओवरड्राफ्ट की जो सुविधा है वह ढाई हज़ार रुपये है और इसकी लिमिट को बढ़ाई जा सकती है कितनी, पाँच हज़ार रुपये तक। That's it. अगली जो योजना है दोस्तों वो है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। कौन सी योजना है? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। इस योजना के तहत कितनी उम्र के लोगों को अपना बीमा कवर करा सकते हैं? तो ये कितनी उम्र उम्र ये है, अट्ठारह से पचास वर्ष तक की उम्र है, तो आप इसके तहत जो है वो बीमा अपना करवा सकते हैं। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत कितने रुपए तक का बीमा किया जाता है? तो दो लाख रुपए तक का। जबकि जनधन वाले में कितना रहा दुर्घटना बीमा का? एक लाख रुपए, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा का कितना अमाउंट है, कितने तक रुपए तक आप बीमा किया जा सकता है? तो ये है दो लाख रुपए तक, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आई थिंक यहाँ पर टाइम नहीं दिया है तो याद रख लेना इसको थोड़ा, ठीक है। इसकी जो शुरुआत हुई है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की जो शुरुआत हुई है दोस्तों, इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नौ मई 2015 को इसकी शुरुआत जो है वो की थी। कहाँ से? कलकत्ता से, ठीक है, कलकत्ता से नौ मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत की थी। अगला जो मिशन है दोस्तों वो है सन 2022 तक के सबके लिए आवास शहरी आवास हेतु राष्ट्रीय मिशन है, यानी सबके लिए आवास, ठीक है, सबके लिए शहरी आवास सुविधा जो मुहैया कराने का जो टारगेट है सरकार का वो कब तक है, यानी नेक्स्ट ईयर 2022 तक।
संघीय मंत्रिमंडल द्वारा सन 2022 तक सबके लिए आवास मिशन प्रारंभ करने की अनुमति कब प्रदान की गई है? तो 17 जून 2015 को। साख सब्सिडी, साख संबद्ध सब्सिडी के माध्यम से कमजोर वर्ग के लिए मकान बनाने के लिए दिए गए ऋण पर किस दर से सब्सिडी प्राप्त होगी? तो 6.5%। ठीक है, अब इसमें क्या है कि जो साख संबद्ध, साख का मतलब हो गया क्रेडिट यानी लोन, ऋण। ठीक है, तो ऋण संबद्ध जो सब्सिडी के माध्यम से कमज़ोर वर्ग के लिए मकान बनाने के लिए जो ऋण लिया गया है उस पर किस दर से जो है वो सब्सिडी प्राप्त जो है होगी सरकार से? तो 6.5% की दर से। ठीक है, यानी अगर आपने <clears throat> लोन लिया है तो उस पर ऋण पर जो है ब्याज भी देना होता है, तो उस पर जो है 6.5% जो है ब्याज सरकार जो है वो वहन करेगी। ठीक है, अगला जो आपका पॉइंट है दोस्तों वो है सूखा आशंकित क्षेत्र कार्यक्रम। सूखा आशंकित क्षेत्र कार्यक्रम का जो प्रारंभ हुआ था वह सन 1973 ईस्वी में। कितना? 1973 ईस्वी में। इस कार्यक्रम का जो उद्देश्य है वो सूखे की संभावना वाले चुनिंदा क्षेत्रों में भूमि, जल एवं अन्य प्राकृतिक संसाधनों का अनुकूलतम विकास करके पर्यावरण संतुलन को बहाल करना। 1 अप्रैल 1995 से यह कार्यक्रम जल संभर विकास के लिए तय किए गए साझा दिशा निर्देशों के तहत क्रियान्वित किया जा रहा है, जल संभर विकास के लिए। अगला जो आपका विकास डेवलपमेंट कार्यक्रम है आपका, तो अगला जो विकास कार्यक्रम है वो है मरुभूमि। मरुभूमि विकास कार्यक्रम सब कब से प्रारंभ किया गया है? तो यह 1977-78 से इसका प्रारंभ हुआ है और यह कार्यक्रम 100% केंद्रीय सहायता के आधार पर कार्यान्वित किया जा रहा है। मरुभूमि विकास कार्यक्रम किस उद्देश्य से शुरू किया गया है? तो यह मरुभूमि को बढ़ने से रोकने, मरुभूमि में सूखे के प्रभावों को समाप्त करने, प्रभावित क्षेत्रों में पारिस्थितिकीय संतुलन बहाल कर बहाल करने व इन क्षेत्रों में भूमि की उत्पादकता तथा जल संसाधनों को बढ़ाने के उद्देश्य से किया गया है इस कार्यक्रम का शुभारंभ। ठीक है, तो मरुभूमि विकास कार्यक्रम कब हुई है शुरुआत? 1977-78 में। ठीक है, अब मरुभूमि, मरुभूमि मतलब डेजर्ट, ठीक है, जहाँ पर जो है आप कह सकते हैं रेगिस्तान, जहाँ पर भूमि जो है मुख्यतः क्या हो वहाँ पर रेत ही रेत या बालू ही बालू हो। ठीक है, तो मरुभूमि, ठीक है, यानी डेजर्ट से बढ़ने से रोकना है, मरुभूमि में सूखे प्रभावों को समाप्त करने, इनसे संबंधित भूमि योजना है मरु विकास कार्यक्रम। ठीक है, कौन सा? मरुभूमि। ठीक है, अच्छा, डेजर्ट से आपको याद रहा आ रहा होगा डेजर्ट रेगिस्तान, ठीक है। तो डेजर्ट जो नेशनल पार्क है आपका वो कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान में। अगली जो योजना है दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सांसद ग्राम सांसद आदर्श ग्राम योजना। तो गांव के समग्र विकास के लिए एक नई सांसद आदर्श ग्राम योजना कब इसका प्रारंभ हुआ है? तो 11 अक्टूबर 2014 से। गांव के समग्र विकास की इस योजना के तहत प्रत्येक सांसद यानी जो एमपी होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सांसद से वर्ष 2016 से एक एक तथा वर्ष 2019 से तीन तीन गांव में बुनियादी एवं संस्थागत ढांचा विकसित करने का आग्रह किया गया है। यानी जो योजना है, इस योजना के अंतर्गत सांसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत जो प्रत्येक एमपी हैं, सांसद हैं, 2016 से लेकर के 2018 तक ये एक एक गांव को जो है गोद लें अपना और उसका विकास करें, समझ रहे हैं आप। और 2019 से टारगेट बनाया गया, सरकार का कहा, सरकार ने कहा, और मोदी ही कहेंगे, सरकार ने कहा कि तीन तीन जो है गांव जो है वो अपना विकास करें हर सांसद, ठीक है। अब कितना हो रहा, कैसा है, चलिए आप लोग जानते हैं, आगे चलते हैं। कोई सांसद अगर गोद लिया है तो अगर आपकी साइड किसी की ओर होगा और विकास अगर हुआ है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए, तो याद रखना है कि सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत जो हुई है कब से हुई है दोस्तों? वर्ष 2014 से, ठीक है। टारगेट क्या रहा वर्ष 2019 से तीन तीन गांव और 16 से एक एक गांव। अगली जो योजना है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सुकन्या समृद्धि योजना। सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत कब हुई है दोस्तों? तो 22 जनवरी 2015 को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुकन्या समृद्धि योजना का शुभारंभ किस शहर से किया है? तो पानीपत हरियाणा से। कहाँ से? पानीपत हरियाणा से 22 जनवरी 2015 को। इसका मोटो भी आप देख लीजिएगा, सुकन्या समृद्धि खाता खुला समृद्धि समृद्ध बालिका देश का भविष्य, ठीक है, बालिकाओं के लिए एक। चलिए, इसी में इम्पोर्टेंट तथ्य यह है कि सुकन्या समृद्धि खाता किसी भी डाकघर अथवा अधिकृत बैंक खा शाखा में कितनी आयु पर खुलवाया जाता है? तो जन्म के समय या 10 वर्ष की आयु तक जो है आप सुकन्या समृद्धि खाता जो है वो खुलवा सकते हैं, ठीक है। बच्ची जन्म ली घर में, आप खाता खुलवा दीजिए या 10 वर्ष की आयु तक आप कभी भी खुलवा सकते हैं। तो याद रखना है इसकी शुरुआत कब हुई है, 22 जनवरी, ठीक है, कब? 22 जनवरी 2015। कहाँ से? पानीपत, हरियाणा से, ठीक है। अगला जो कार्यक्रम मिशन है वो है राष्ट्रीय पेयजल मिशन। तो राष्ट्रीय पेयजल मिशन की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1986 ईस्वी में। राष्ट्रीय पेयजल मिशन का नाम बदलकर बाद में राजीव गांधी पेयजल मिशन 1991 में कर दिया गया था, ठीक है। तो याद रखना, अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि राष्ट्रीय पेयजल मिशन की शुरुआती या स्थापना कब हुई थी, तो वर्ष 1986 में। या एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि राजीव गांधी पेयजल मिशन की शुरुआत कब हुई, तो वर्ष 1986 ईस्वी में, ठीक है। या राजीव गांधी पेयजल मिशन का पुराना नाम क्या रहा, तो राष्ट्रीय, ठीक है, राष्ट्रीय की जगह राजीव गांधी नाम रख दिए, ठीक है। चलो, थोड़ा ये सब पुरानी योजना है, थोड़ा जो मोदी गवर्नमेंट की योजना है खासकर, ठीक है, दो तीन योजनाओं में इन्हीं में से। चलिए दोस्तों, अगली जो योजना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण है, क्योंकि आजकल जो है फ्री राशन वितरण भी चल रहा है उत्तर प्रदेश में खासकर, ठीक है। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना कब लागू हुई है, किस वर्ष? तो याद रखना है वर्ष 2013 में। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत निर्गत मूल्य क्या है? निर्गत मूल्य कहने का मतलब जो राशन, जो पीडीएस प्रणाली है, यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो गांव में होते हैं, गांव में खासकर जो बोला जाता है कोटेदार, समझ रहे हैं? तो जो कोटेदार होते हैं उनके यहाँ गरीबों को राशन, गरीबों को क्या, जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा यानी राष्ट्रीय जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 आया, इसके बाद क्या है कि गाँव में लगभग 80% जो है राशन सभी लोग पाते हैं, ठीक है। इसमें क्या है कि अब मान लीजिए कि किसी परिवार में बच्चे हैं या जितनी उम्र है, उम्र कोई मैटर नहीं करती, बस लोग आप समझिए कोई बच्चे बच्चियां जितने भी हैं, मान लो कोई 5 लोग हैं घर में, तो 5 लोगों को एक व्यक्ति को जो है वो 5 किलो जो है मिलता है, ठीक है। तो 5 व्यक्ति हैं, 5 किलो सबको मिलेगा, तो 25 किलो इस घर में राशन जाएगा कोटेदार के यहाँ से, ठीक है। वो अपना आएंगे, अंगूठा लगाएंगे, ठीक है। आजकल तो पीओएस सिस्टम भी हो गया है कोटेदारों के यहाँ, तो पीओएस के माध्यम से यानी पॉइंट ऑफ सेल, ठीक है। तो पीओएस वहाँ पर मशीन होती, जाके लोग जिनका कार्ड होता है अपना, जो मुखिया या कोई भी सदस्य हो जिनका नाम हो उस राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो कार्ड बनता है, ठीक है, उस पर जाइए, आप अंगूठा लगाइए, अंगूठा लग जाता है तो ठीक है। तो आपको राशन जो है दिया जाता है 5 किलो प्रति, ठीक है, यूनिट, ठीक है। तो वहाँ पर जो है चावल मिलेगा आपको 3 रुपये में, और वहीं पर गेहूँ यानी 5 किलो जो है वो मिलेगा आपको 3 रुपया में, जिसमें चावल मिल जाएगा और 2 रुपये प्रति किलो के हिसाब से जो है वो गेहूँ मिलता है। वहीं पर अगर मोटे अनाज यानी कभी-कभी चना भी आ जाता है कोटेदार के यहाँ, तो लोगों को मिलता है, तो 1 रुपया प्रति किलो चना भी मिल जाता है, ठीक है। तो ये है सिस्टम। आजकल वितरण जो है फ्री में चल रहा है, एक महीने में 2 बारी लोग पा रहे हैं, जिसमें कि एक बार फ्री मिल जाता है और दूसरी बार पेमेंट देना पड़ता है 2 रुपया 3 रुपये के हिसाब से, ठीक है।
राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के तहत चिन्हित प्राथमिकता वाले परिवारों को प्रति व्यक्ति प्रति पाँच किलो है। इस योजना के अंतर्गत खाद्यान्न उपलब्ध कौन कराता है? तो केंद्र सरकार, ठीक है। यानी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की पूर्णता जो है वित्त पोषित है। अगला जो कार्यक्रम है दोस्तों वह है ग्रामीण क्षेत्रों में आवास निर्माण हेतु ऋणों पर तीन प्रतिशत बिंदु की सब्सिडी, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में नई आवासीय इकाइयों के निर्माण तथा पहले से मजबूत पक्की आवासीय इकाइयों के प्रोन्नयन, यानी अगर आप उसका प्रोन्नयन का मतलब आप उसका जो है वो आ, आ, मतलब रिनोवेशन अगर आप करवा रहे हैं घर का, ठीक है, तो कितने रुपए तक के ऋणों पर जो है वो तीन प्रतिशत बिंदु की रियायत प्रदान की जाएगी। तो दो लाख तक का अगर ऋण आप कोई नया आवास बनवा रहे हैं, आप प्रोन्नयन करवा रहे हैं, रिनोवेशन करवा रहे हैं, तो दो लाख रुपए तक आपको जो है लोन मिलेगा, जिस पर जो है सब्सिडी जो है तीन प्रतिशत की दी जाएगी। और इस योजना का जो संचालन है किसके माध्यम से किया जा रहा है दोस्तों, तो ये माध्यम जो है वो राष्ट्रीय आवास बैंक के माध्यम से, ठीक है, ठीक है। तो राष्ट्रीय आवास बैंक अगर पूछा जाता स्थापना कब हुई थी, याद रखना नौ जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी को, ठीक है। राष्ट्रीय आवास बैंक की जो है वो स्थापना हुई थी। ये बैंक जो है नेशनल हाउसिंग बैंक, ठीक है, नेशनल हाउसिंग बैंक, राष्ट्रीय आवास बैंक। ये क्या है कि आवास के लिए जो है एक जो है वित्त उपलब्ध कराती है, ठीक है, पैसा। चलिए अगला जो मिशन है वह है स्वच्छ भारत मिशन। तो स्वच्छ भारत मिशन के तहत भी गांव में जो फंड जाता है प्रधानों के अंडर में, वो भी काफ़ी अच्छा खासा जाता है, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब की गई है? तो स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को की गई थी। स्वच्छ भारत मिशन का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य जो रहा वह दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक भारत को खुले में शौच से मुक्त कराना रहा। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत व्यष्टि परिवार शौचालयों के लिए प्रोत्साहन राशि को बढ़ाकर दस हज़ार रुपये से कितना कर दिया गया था? तो बारह हज़ार रुपये। आपने देखा होगा स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो गांव में जो प्रधान होते तो प्रधान के माध्यम से जो लोगों को शौचालय उपलब्ध कराया जाता था, ठीक है, लेटरिन बनवाते थे लोग, तो वहाँ पर बारह हज़ार रुपये जो है वो चेक जो है वो सेक्रेटरी जो गांव ग्राम विकास अधिकारी नहीं होते हैं और प्रधान होते, यही दोनों मिलकर अपना वहाँ पर आ, फंडिंग का जो है इधर उधर अपना जो भी हिसाब किताब वही देखते हैं दोनों लोग मिलकर, ठीक है, ग्राम प्रधान और ग्राम सेक्रेटरी। तो वीडियो समझ रहे हैं, वीडियो बनने के बाद लोग किस तरह अपना कमाते होंगे। चलो जैसा भी है अपना, तो ये है हिसाब किताब दोस्तों। तो याद रखना है, यानी लेटरिन वाला जो सुविधा देता था कितना, तो ग्राम प्रधान यानी कि गांव में जो लेटरिन बनवा लेते थे उनको बारह हज़ार रुपये। अब इसमें क्या होता है, जैसे कि कोई गांव में अपने किसी के पास शौचालय नहीं है तो लोग बनवाते हैं जब, तो इधर तो प्रधान से ले लेते हैं अपन बारह हज़ार रुपये और कुछ अपना कुछ लगा देते हैं, कुछ और अच्छा खासा बनवा लेते हैं कि बारह हज़ार में कौन सी लेटरिन बनेगी, समझ रहे हैं आप। तो इस तरह जो है आप देखना है यहाँ पर, ठीक है। चलो यहाँ तक कि आपने ये भी देखा होगा कि जो लेटरिन बनी है लोग गांव में जो है क्या है, आपने यहाँ जाते ही नहीं, ठीक है, बरसात हुई तो गए नहीं तो फिर बाहर ही अपना चलो। आगे चलते हैं दोस्तों, ठीक है। बाकी सैनिक को देखने के बाद तो रुपए पर बने नोट ही नज़र आते हैं। चलिए, ठीक है, गांधी जी का चश्मा, स्वच्छ भारत एक कदम स्वच्छता की ओर, स्वच्छ कदम स्वच्छ भारत, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला जो पॉइंट है वो है नमामि गंगे। तो नमामि गंगे की जो यह एक गंगा सफाई और संरक्षण से जुड़ा कार्यक्रम है नमामि गंगे। चलिए दोस्तों, अगला पॉइंट है आपका अटल पेंशन योजना, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अटल पेंशन योजना का फोकस किस क्षेत्र में काम करने वाले लोगों पर जो है वो है, तो असंगठित क्षेत्र थे कि, ठीक है, जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर हैं उनमें जो काम करने वाले हैं उनके लिए जो ये फोकस्ड योजना है अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना के लिए कौन पात्र है, तो जिनकी उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच है वह पात्र हैं। ऐसे बैंक खाता धारक जिनकी आय जिनकी आयकर योग्य नहीं है, ठीक है। अब आयकर योग्य आप स्लैब रेट भी जानते हो कि जनरली जो स्लैब रेट है वह ढाई लाख का है, कितना, ढाई लाख रुपए का, दो लाख पचास हज़ार। तो ऐसे बैंक खाता धारक जिनकी आयकर योग्य, जिनकी आय जो है वो कर योग्य नहीं है, ठीक है, जिनकी आय जिनकी आय कर योग्य नहीं है यानी टैक्सेबल नहीं है, और जो किसी अन्य वैधानिक सामाजिक सुरक्षा योजना का लाभ नहीं उठा रहे हैं वह अटल पेंशन योजना का लाभ उठा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपकी सालाना इनकम अगर ढाई लाख से अधिक है तो आप इसका लाभ नहीं उठा सकते हैं। और सीनियर सिटीजन की जो स्लैब रेट की लिमिट है वो तीन लाख है, आप समझ रहे हैं। तो तीन लाख जब, ठीक है, तो शायद मैं तीन लाख बोल रहा हूँ, ठीक है, तीन लाख नहीं, पहले थी, अब तो पाँच लाख है, ठीक है, याद रखना है। सीनियर सिटीजन के लिए पाँच लाख है, तो पाँच लाख का मतलब बनेगा ही नहीं, क्योंकि उम्र जो यहाँ पर है वो है अट्ठारह से चालीस ही वर्ष। सीनियर सिटीजन होने के लिए उम्र आपकी साठ या उससे अधिक हो, ठीक है। तो बस इतना आप समझिए कि अटल पेंशन योजना के लिए जो है इसमें पात्र कौन होंगे, तो पहला नंबर अनऑर्गेनाइज यानी असंगठित क्षेत्र में जो काम करने वाले लोग होने चाहिए। उसके बाद उनकी उम्र जो है अट्ठारह से चालीस के बीच फाल होनी चाहिए। इसके साथ ही आप जिनकी यानी लिमिट आप कह सकते हैं, जिनकी जो टैक्सेबल इनकम नहीं है, साथ ही वो किसी अन्य वैधानिक या सामाजिक या किसी तरह का वो लाभ के पद पर ना हो, ठीक है। तो ये इस योजना का जो है वो लाभ ले सकते हैं। इकतीस दिसंबर 2015 से पहले यह योजना में शामिल होने वालों के लिए सरकार पाँच वर्ष तक प्रतिवर्ष अधिकतम कितने रुपए का योगदान देगी, तो याद रखना है एक हज़ार रुपये की, ठीक है।
Primarily targeted at the unorganized sector.
तो याद रखना है कि 2015 से यानी क्योंकि इसकी जो शुरुआत हुई है, इसकी शुरुआत तो इन्होंने दिया नहीं अटल पेंशन योजना की, ठीक है। तो याद रखना है दोस्तों अटल पेंशन योजना की जो शुरुआत हुई है वर्ष 2015 में, ठीक है।
और इसमें आप पात्रता पढ़ लिए हैं, ठीक है। बाकी इसमें क्या है कि इकतीस दिसंबर से पहले अगर कोई योजना में शामिल होने वालों के लिए सरकार जो है पाँच वर्ष तक प्रति वर्ष अधिकतम कितने रुपए की योगदान भी देगी, तो एक हज़ार रुपये का। अटल पेंशन योजना के तहत कितनी उम्र से पेंशन मिलना शुरू होता है, तो साठ वर्ष यानी अट्ठारह से चालीस के बीच में है, तो आप इस पेंशन के लिए जो है अपना पेमेंट करिए। जैसे ही उम्र आपकी साठ साल हो जाएगी जब तो आपको जो है वो पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी, ठीक है। अगली जो योजना है दोस्तों वो है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है। तो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम की जो शुरुआत हुई है वह पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ से। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम में पूर्ववर्ती किन दो योजनाओं का विलय किया गया है, यानी आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना प्लस ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम का विलय करके वर्ष दो हज़ार पंद्रह में पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ को प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम रखा गया। अगर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम किन दो योजनाओं का जो है वो विलय करके बनाया गया है, तो एक तो रोजगार योजना है और दूसरा ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम, इन दोनों का, ठीक है। इस कार्यक्रम के तहत माइक्रो इंटरप्राइजेज स्थापित करने के लिए ऋण लाभार्थी को उपलब्ध कराए जाएंगे, जिसमें कुछ अंश सब्सिडी का होगा। विनिर्माणी क्षेत्र में पच्चीस लाख रुपए तक व सर्विस सेक्टर में दस लाख रुपए तक की परियोजनाएं इस कार्यक्रम के तहत स्थापित की जा सकेंगी। इसके लिए आयु सीमा का कोई बंधन नहीं है, किंतु विनिर्माणी क्षेत्र में दस लाख व व्यापार सेवा क्षेत्र में पाँच लाख से अधिक की परियोजनाओं के लिए लाभार्थी को कक्षा आठ उत्तीर्ण होना जरूरी है, ठीक है। अगर आपको M S M E start करना चाह रहे हैं अपना, तो माइक्रो इंटरप्राइजेस, ठीक है, तो आप क्या है, अगर आप आठवीं तक पढ़े हैं तो विनिर्माण क्षेत्र में अगर कोई काम शुरू करना चाह रहे हैं या सेवा क्षेत्र में दस लाख और पाँच लाख दोनों का, ठीक है। विनिर्माण क्षेत्र में दस लाख और सेवा सेक्टर में जो है वो आपका पाँच लाख, इससे अधिक की परियोजना के लाभार्थी अगर हैं तो आपको आठवीं होना ज़रूरी है, तभी आप इसको लाभ उठा सकेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप आठवीं पढ़े नहीं हैं, आप आठवीं पास नहीं हैं, तो आठवीं पास नहीं तो भाई दस लाख से कम कर लो और सेवा सेक्टर में पाँच लाख से कम कर लो, तब आप जो है ये काम कर सकते हो। लेकिन अगर दस लाख से ऊपर, पाँच लाख से ऊपर, यानी दस लाख से यानी मैक्सिमम कितना कर सकते हो विनिर्माण में, पच्चीस लाख तक, और सेवा सेक्टर में कितना, तो मैक्सिमम दस लाख। तो इसके लिए आपको आठवीं उत्तीर्ण होना ज़रूरी है।
इस योजना का कार्यान्वयन जो है वो के वी आई सी एक्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में किसके द्वारा किया जाता है? तो खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा। शहरी क्षेत्रों में इस योजना का कार्यान्वयन जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो ग्रामीण में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा, जबकि जो शहरी क्षेत्र है उसमें इंडस्ट्रीज सेंटर के द्वारा, ठीक है। और इस योजना के स्तर राष्ट्रीय स्तर पर इस योजना को कार्यान्वयन अगर करना है, इसके लिए सूक्ष्म यानी एमएसएमई मंत्रालय के अधीन वैधानिक जो निकाय हैं खादी एवं ग्रामोद्योग एकमात्र नोडल एजेंसी निर्धारित की गई है, ठीक है। अगर राष्ट्रीय स्तर पर आप काम करना चाह रहे हैं तो उसके मात्र एक उसके लिए एक ही जो है वो नोडल एजेंसी है खाद्य ग्रामोद्योग, ठीक है। जो योजना है दोस्तों वो है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों वो कब हुई थी? तो वर्ष 2015 में इसकी भी शुरुआत जो है 8 मई को कोलकाता से मोदी ने किया था, ठीक है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जो है वो कितने आयु वर्ग के लोगों के लिए है? तो ये भी जो है वहाँ ये 18 से 70 वर्ष की आयु के वर्ग के लोगों के लिए, जिनका जो है आयु के वर्ग के हर बैंक खाता धारक जो है इसके लिए पात्र होंगे, जिनकी उम्र 18 से कितनी है, 70 वर्ष, ठीक है। इस योजना में शामिल होने के लिए इच्छुक लोगों को प्रतिवर्ष कितना प्रीमियम जो है चुकाना होगा? तो प्रतिवर्ष जो है वो 12 रुपये का प्रीमियम देना होगा। अगर आपकी उम्र 18 से 70 वर्ष है और हर बैंक खाते में धारक इसके लिए पात्र होंगे, यानी जिनके पास खाता है इसके लिए पात्र हैं, ठीक है। इस योजना के तहत दुर्घटना के कारण मृत्यु पर बीमा जो राशि है वह 2 लाख रुपए है। 12 रुपये प्रति माह दे रहे हैं, मान लो आपने स्टार्ट किया, पता चला कि पाँचवें साल 60 रुपये आपने दिया, 60 रुपये के बदले आप पता चला दुर्घटना बीमा आपकी जो है दुर्घटना कारण आपकी मृत्यु हो जाती है, तो 2 लाख रुपये आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आपको क्या, आप तो रहेंगे नहीं, जिनका बीमा रहेगा आप जो इसके नॉमिनी रहेंगे उनको मिल जाएगा। पूर्ण अपंगता की स्थिति में भी बीमा जो राशि होगी वह जो है कितनी है? तो 2 लाख रुपए, ठीक है दोस्तों। यानी अगर आप मृत्यु नहीं होते हैं लेकिन आप पूरी तरह से बिल्कुल अपंग हो गए हैं, आप किसी काम करने लायक नहीं हैं, ठीक है, बाई चांस बैड लक, तो आपको 2 लाख रुपए तब भी मिलेंगे। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम है। तो राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम का जो उद्देश्य है वह राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम जो उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि वर्ष 2022 तक, मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है दोस्तों, याद रखना है, कब तक? वर्ष 2022 तक। कब तक? वर्ष 2022 तक इसका टारगेट है कि प्रत्येक ग्रामीण व्यक्ति को उसके घर के दायरे में या फिर अधिकतम 50 मीटर की दूरी तक प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 70 लीटर पानी उपलब्ध हो। आप समझ रहे हैं, यह क्वेश्चन आपको याद आ रहा होगा। हमने वीडियो स्टार्ट करने यानी ग्राम समाज का जो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे बोला था कि आप देख लीजिए किस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो यह क्वेश्चन जो है 2015 का जो लेखपाल का पेपर हुआ था प्रथम पाली में यह क्वेश्चन पूछा गया था कि कितना लीटर, ठीक है, 50 मीटर की अधिकतम कितना लीटर, 70 लीटर पानी उपलब्ध होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि कोई अब गांव घर है उसका, तो उसके 50 मीटर घर के आसपास, 50 मीटर के आसपास प्रतिदिन जो है व्यक्ति को 70 लीटर पानी मिलना चाहिए, ठीक है, उपलब्ध होना चाहिए फैसिलिटी इस कार्यक्रम के अंतर्गत, किस ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम। अगला पॉइंट है दोस्तों, एलपीजी सब्सिडी सीधे ही उपभोक्ताओं के बैंक खाते में जमा करने की पहल योजना पूरे देश में जो लागू है। तो एलपीजी पर दी जाने वाली सब्सिडी 1 जनवरी 2015 से पूरे देश में किसके तहत जो है लाया गया है? तो direct benefit transfer that is DBT, ठीक है। तो इसमें क्या है कि भाई ये घर, सबके घर में गैस होगी तो सब्सिडी सब इसके बारे में जान रहे होंगे, बताने की ज़रूरत नहीं है। सिलेंडर आता है, फिर सब्सिडी बैंक खाते में जितनी सब्सिडी होनी होती है वापस आ जाता है। तो direct benefit transfer for LPG की इस योजना का पहल का नाम अब दिया गया है, एक्सक्यूज मी, इसका नाम जो दिया गया है पहल, ठीक है, याद रखना पहल। अगर एग्जाम में आ जाता पहल किससे संबंधित है तो याद रखना है पहल योजना जो है वो, ठीक है। तो पहल क्या है, पहल में आपको जो है आधार जो है आपका आधार जो कार्ड है वो लिंक होना चाहिए बैंक अकाउंट से, और उसी के माध्यम से जो है वो सब्सिडी जाती है। चलिए अगली योजना की ओर चलते हैं।